Elvish Yadav ने MAXTERN को पीटा। आखिर पूरा मामला गाइस क्या है, आप सभी जानना चाहते होंगे कि यार हुआ क्या है, कौन सही है कौन गलत है, किसकी गलती है ज़्यादा। चलिए मैं आपको पूरी अपडेट बताता हूँ और मैं आपको बता दूं कि भैया यहाँ पर किसकी गलती है और हो क्या रहा है, ये हंगामा क्यों हो रहा है इतना और ये लड़ाइयाँ लगातार क्यों हो रही है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर गाइस मैं आपको पूरी अपडेट बताऊं तो देखो, MAXTERN हमेशा Elvish Yadav के खिलाफ कुछ चीज़ें करता रहता है। जब वो बिग बॉस में थे तब भी कुछ ऐसी रील्स ऐसे ट्वीट बनाता रहता था जिससे कि Elvish Yadav पहले से ही उसको अपनी नज़र में रखा हुआ था कि भैया जब ये बंदा सेट में आएगा, नज़र में आएगा तो इसको ठोकूंगा। सेम अब क्या हुआ है कि मुनव्वर से Elvish Yadav मिलता है तो यूके राइडर को गुस्सा आता है और यूके राइडर ने कल रात आपने देखा कि सीधा सीधा धमकी दे डाली कि भैया बॉक्सिंग के लिए आओ, मेरे से अकेले मिलो, है ना। मुनव्वर फारूकी को बिल्कुल मेंशन करके डाला। और यहाँ पर इसी चीज़ को लेकर कहीं ना कहीं MAXTERN भी लगातार रील बना रहा था कि भैया Elvish Yadav ने अपने दोस्त को धोखा दे दिया, यानी कि यूके राइडर को धोखा दे दिया कि यूके राइडर तो मुनव्वर के खिलाफ था, मुनव्वर से जलता था, है ना, कुछ ऐसी चीज़ें थी, मुनव्वर के खिलाफ उसकी दुश्मनी थी, है ना। और Elvish तो यूके राइडर का दोस्त था जो सपोर्ट कर रहा था और मुनव्वर के साथ मिल गया। अब इस पर रील बनाता है MAXTERN और उसके बाद चीज़ें कुछ बढ़ने लगी और ट्विटर पर शायद यहाँ पर Elvish Yadav ने बोला कि भाई तू दिल्ली में ही रहता है क्या? तो फिर इसके बाद मिलने मिलाने की बात हुई कि भैया तू मिल मुझे, वो भी कहता है हाँ मैं आ जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। लोकेशन दे दी और निकलने से पहले MAXTERN ने एक एक चीज़ डाली कि अब मैं मेट्रो में हूँ, अब मैं गाड़ी में यहाँ पे पहुँच गया, अब मैं लोकेशन पे हूँ। लाइव भी गया कि भैया लाइव जाकर कॉल भी की कि भैया जहाँ पर आ जा, अभी मैं यहाँ पर खड़ा हूँ। और उसके बाद फिर वीडियो भी बनाया। तो Elvish Yadav वहाँ पर पहुँचा और उसने पिटाई भी की और कहीं ना कहीं यहाँ पर MAXTERN ने भी काफ़ी कोशिश की, लेकिन 10-12 बंदे लेकर Elvish Yadav पहुंचा था। वहाँ पर MAXTERN अकेला था। और ऐसे में मैं बताऊं तो जैसे ही Elvish पीटने लगा, MAXTERN कुछ करने लगता है तो लोग उसे पकड़ लेते हैं Elvish के और Elvish उसे पीटता रहता है। अब यहाँ पर गाइस मैं आपको बताऊँ, अगर बंदे में दम था ना, Elvish Yadav अगर आप में दम था तो भाई आप अकेले आते हैं ना। अगर आप इतनी सारे बंदे लेकर आ रहे हो, वो उसको पकड़ रहे हैं, तो फिर तो किसी को भी पीट सकते हैं। दूसरी बात ये कि यार क्यों करना ये सब यार, ठीक है तुम एक अभी इस वक्त तुम बहुत बड़े इन्फ्लुएंसर हो, बहुत बड़ी सेलिब्रिटी बन चुके हैं, अमिताभ बच्चन से मिल रहे हो, अक्षय कुमार से मिल रहे हो, इतने बड़े सेलिब्रिटी से मिलकर आ रहे हो, सचिन तेंदुलकर से मिलकर आ रहे हो, और उसके बाद तुम ऐसी हरकतें कर रहे हो बच्चों वाली, छपरी वाली और कहीं ना कहीं ना समझ वाली। देखो गाइज मैं बिग बॉस से Elvish Yadav को नोटिस कर रहा हूँ, इस बंदे में दिमाग नाम की चीज़ नहीं है। अभिषेक मल्हान इससे भी अच्छा दिमागी बंदा था और वो हमेशा Elvish को समझाता था कि भैया ये चीज़ें मत कर, ये चीज़ तेरे खिलाफ जाएगी, ये चीज़ें मत कर। हमेशा अभिषेक ही समझाता था और सलमान खान भी समझाते थे कि भैया अब तुम अलग लेवल पे पहुंच गए हो। उसके बाद रो धोकर दिखा दिया था Elvish Yadav ने, लेकिन उसके बाद भी ये नहीं समझा।
अभिषेक इससे ज़्यादा समझदार बनता है। मुनव्वर को ले लो, मुनव्वर देखो उसको सीधा टारगेट किया यहाँ पर यूके राइडर ने, धमकी नहीं डाली कि भैया मुझसे मिलो, लेकिन बंदे ने बिल्कुल भी रिप्लाई नहीं दिया। हाँ, लेकिन बंदा क्या करता है, रोस्ट कर देता है, रोस्ट में रिप्लाई दे देता है। ये लड़ने लड़ाने, थप्पड़ मारने विरने, ये सब चीज़ें वो बंदा नहीं करता और उससे उसकी समझदारी भी दिखती है कि भैया लाइफ में ये सब नहीं बचा है, ये सब करना है ना। अब यहाँ पर Elvish यादव ये चीज़ें कर रहा है, उसको लगता है कि भैया मेरे जितना कोई ताकतवर है नहीं, लेकिन किसी ऐसे बंदे के चक्कर में फंस गया ना जो उठा के पटक देगा, फिर ये पूरी उम्र रोता फिरेगा। और दूसरी बात, इस पर इतने सारे केस होते जा रहे हैं, जेल में जब जाएगा ना तो फिर निकलना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं गाइज जो इसके फैंस है वो अब खुद इसको ट्रोल कर रहे हैं कि भैया तुम ये गलत कर रहे हो, MAXTERN के साथ तुम गलत करके आ रहे हो। और वो बंदा पहले हाथ मिलाने की कोशिश करता है कि बैठो बैठकर बात करते हैं, लेकिन ऐसे में वो आते ही ठोकता है, दो चार ठोकता है और उसके बाद लड़ाई होती है और तीन चार गाली भी Elvish यादव देकर निकल लेता है और बाद में स्टोरी भी डालता है कि भैया काम है वो डन हो चुका है। तो ये गुंडों वाली हरकतें होती है जो शोभा नहीं देती है। इसे Elvish यादव अपनी जो चीज़ें हैं वो बिगाड़ रहे हैं। ठीक है, MAXTERN का रहा होगा, MAXTERN भी यहाँ पे गलत है, उसका रहा होगा कि बिग बॉस में जाना है, वो सब चीज़ें करनी है, कंट्रोवर्सी में आनी है, आना है, लेकिन यहाँ पर Elvish यादव को अपने घर में बैठना चाहिए था, ये सब चीज़ें करता वो अच्छा बंदा नहीं लगता है और इसी कारण उसके ही लोग उसको ट्रोल करते जा रहे हैं। अब कौन सही है कौन गलत है गाइज आप जरूर बताइएगा, लेकिन मेरी नज़र में यहाँ पर दोनों गलत है। सबसे ज़्यादा Elvish यादव गलत है क्योंकि इतनी तगड़ी फैन फॉलोइंग है, उसके बाद तुम्हें बाकी लोगों का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि बाकी तुमसे ही तो सीखेंगे यार, तुम तुमसे ही तो वो अपना आइडल मानेंगे, तुम्हें उसके आधार पर चलेंगे। अगर तुम ऐसी हरकतें करोगे तो बाकी भी तो यही करने वाले हैं ना। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं Elvish यादव के लिए गलत है। देखो लोग तो ऐसे ही उसको ट्रोल करेंगे, उसके लिए बोलेंगे। अब उस बंदे को ध्यान रखना है कि भैया मुझे कहाँ पर रिएक्ट करना है, कहाँ पे नहीं करना है, है ना। क्या बोलेंगे लिख डालिए कमेंट बॉक्स में। और बाकी हम अब थोड़ी देर में मुनव्वर और जोकर को लेकर आते हैं, जोकर नहीं सॉरी सॉरी यूके राइडर को, ठीक है। मिलते हैं कुछ ही देर में।